हर्यान में कोरोना के लगतार बढ़ते मामले को देखते हुए सरकार अलर्ट मोड में नजर आ रही है कुछ दिन पहले सरकार ने पांच जिलों में मिनी लोकडाउन के आदेश जारी किये थे लेकिन उसके बावजूद भी हर्यान में कोरोना के मामले कम होते नजर नहीं आ रहे हैं बतादी की प्रदेश में कुल एक्टिव केस 6,36 हो गए हैं पांच जनवरी को 2,176 नए केस मिले हैं इनमें से आधे 1,178 केस गुरुग्राम में मिले हैं कोरोना के नई वेरियंट ओमिक्रोन के खौफ के बीच हर्याना सरकार ने बाजार और मॉल के समय में कुछ बदलाव भी कर दिये हैं वहीं बता दे कि हर्याना में कोरोना के बढ़ते केसों के चलते सरकार ने महामारे अलड सुरक्षित हर्याना के तहट मिनी लॉकडाउन की पाबंदियां कुल 11 जिलों में लागू कर दी है गुरुप A में 6 नई जिले करनाल, पानिपत, कुरुशीत्र, यमुनानगर, रोहतक और जजजर को शामिल किया गया है इसके पहले गुरुग्राम, फरिदाबाद, अंबाला, पंचकुला, सोनिपत में यह पाबंदियां लागू थी इन जिलों में कोरुणा की रफ्तार बड़ी तेजी से बढ़ रही है मामले 2 से 3 गुना जादा बढ़ गए है ऐसे में सरकार ने पहले 5 जिलों की तरह इन 6 जिलों को भी गुरुप A में शामिल करके इन पर नई पाबंदियां लागू कर दी है पुराने नियमों के अनुसार मल्टिप्लेक्स, सिलिमा हॉल, थेटर उन्हें बंद कर दिया गया है इसके लावा जितने भी स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स, स्विमिंग पूल को भी बंद कर दिया गया है बार और रेस्टरेंट को 50 प्रतीशत शम तक के साथ खोला जाएगा वही मॉल और बाजार को लेकर लोग व्यापारी लगातार विरोत कर रहे थे कि समय में बदलाव किया जाए तो अब सरकार द्वारा समय को एक घंटा और आगे बढ़ा कर शाम 6 बजे तक कर दिया गया है ब्यूरो रिपोर्ट वी न्यूज